2008 में क्रिकेट जगत ने एक नई दुनिया देखी और ये दुनिया दिखाई IPL ने जहां एक मंच पर दुनिया के सभी खिलाडी एक साथ मौचू थे रोमांच था, पैसा था और क्रिकेट था IPL ने क्रिकेट को पूरी तरह से बदल दिया और IPL के बाद पूरी दुनिया में क्रिकेट खेलने वाले देशों में भी IPL जैसी लीग का आयोजन होना शुरू हो गया लेकिन IPL जैसी सफलता किसी भी लीग को नहीं मिली IPL के लिए क्रिकेट बोर्ड अपने प्लैन में बदलाफ कर देते हैं और कई खिलाडी अपनी नाशनल टीम को छोड़कर IPL में खेलने चले आती हैं लेकिन पाकिस्तानी खिलाडियों को IPL में खेलने का मौका नहीं मिलता IPL 2008 पाकिस्तानी खिलाडियों के लिए पहला और आखरी सीजन था जिसमें उन्हें खेलने का मौका मिला वह याब पाकिस्तान के खिलाडियों ने IPL को दुनिया की बेस्ट लीग बताया है उन्होंने कहा कि PSL किसी भी तरह से IPL की तुलना नहीं कर सकता वहाब ने कहा IPL वो लीग है जहां दुनिया के बेस्ट क्रिकेटर्स आकर खेलती है आप इसकी तुलना PSL से नहीं कर सकते मेरा मानना है IPL एक अलग ही प्लाटफॉर्म है जिसका लेवल बहुत उपर है उनका कमिच्मेंट या फिर वो खुद जिस रास्ते पर चलते हैं उनकी सोच, खिलाडियों को निखाडने की ताकत, जैसे सब कुछ चीज़े बिलकुल अलग है इसके आगे उन्होंने बात करते हुए कहा मैं नहीं मानता कि दुनिया में कोई भी लीग आईपेल की बराबरी भी कर सकती है यदि इसके बाद दूसरे नंबर पर किसी लीग की बात करें तो वो PSL है पाकिस्तान में इस लीग ने ये साबित भी किया है हलाकि PSL में बॉलिंग का लेवल काफी अच्छा है इस उची स्तर की बॉलिंग आपको किसी भी लीग में देखने को नहीं मिलेगी आईपेल में भी नहीं यही कारण है कि PSL में मैच हाई स्कोरिंग नहीं होते आपको बता दें पाकिस्तानी खिलाडी अकसर आईपेल की तारीफ करते रहते हैं और वो चाहते हैं कि उन्हें किसी भी तरह से आईपेल में खेलने का मौका मिले वहीं पाकिस्तान के इखिलाडी मौहमद आमिर तो ब्रिटेन की नागरिकता लेकर आईपेल में खेलने की इच्छा पहले ही जाहिर कर चुके है आमिर ने पाकिस्तानी क्रिकेट से सन्यास ले लिया है और वो फिलहाल अपनी फैमली के साथ ब्रिटेन मिलेते हैं वहें पाकिस्तानी खिलाडियों को आखरी और पहले बार IPL 2008 लीग में खेलने का मौका मिला था तब बारा पाकिस्तानी प्लेयर्स IPL में खेले लेकिन 2009 में श्रीलंका टीम पर आतंकी हमले और 26-11 की घड़ना के बाद ये फैस्टा लिया गया कि कोई भी पाकिस्तानी खिलाडी आईपिल में खेलने के ये तरस रही है